हेलो फ्रेंड्स, आज की जो ये वीडियो है ये करेंट अफेयर्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट का कहना था कि मैम करेंट अफेयर्स क्वेश्चन करवाइए आप, तो मैंने करेंट अफेयर के क्वेश्चन को मैंने लाया और ये जो जितने भी इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं ये आपको आगामी जितने भी एग्जाम होने वाले हैं, चाहे वह BSPHCL का हो या SSC या फिर बिहार SSC या BPSC हो, चाहे वह रेलवे, कोई भी एग्ज़ाम हो, आपको करंट के क्वेश्चन तो आजकल बहुत ज़्यादा ही देखने को मिल रहे हैं। तो आइए देखते हैं पहला सवाल बिना टाइम वेस्ट किए। तो पहला सवाल है हमारा कि अटल बिहारी वाजपेयी कब राजनीति से संन्यास लिए? अटल बिहारी के बारे में हम सभी जानते हैं और इधर हाल फिलहाल वो काफ़ी चर्चे में रहे। तो अटल बिहारी वाजपेयी के बारे में पूछा गया कि राजनीति से उन्होंने कब संन्यास लिया, तो उन्होंने राजनीति से संन्यास लिया, आपके ऑप्शन में दिया गया 2009, 2004, 2002 और 2008। तो हमारा आंसर हो जाएगा 2009। 2009 में उन्होंने राजनीति से संन्यास ले लिया। क्यों? क्योंकि उनका स्वास्थ्य प्रॉब्लम था, कुछ स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहने के कारण उन्होंने राजनीति से संन्यास ले लिया। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि उनकी मृत्यु इधर ही कुछ दिनों पहले 16 अगस्त 2018 को एम्स दिल्ली में उनकी मृत्यु हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। क्लाइनर किस राजनेता का उपनाम है, यानी कौन से राजनेता को क्लाइनर के नाम से भी जानते हैं? आपके ऑप्शन में दिया गया है अटल बिहारी वाजपेयी, सोनिया गांधी, करुणानिधि और मनमोहन सिंह। तो हमारा आंसर हो जाएगा करुणानिधि। और इनकी भी मृत्यु हो गई है 7 अगस्त को और ये तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके थे। तो कलाइनर किस राजनेता का उपनाम हो गया? करुणानिधि का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग कि बिम्स्टेक का चौथा शिखर सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? आपके ऑप्शन में दिया गया है भारत, श्रीलंका, भूटान और नेपाल। तो हमारा आंसर हो जाएगा नेपाल। नेपाल के काठमांडू में बिम्स्टेक का चौथा शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ। और इसमें एक क्वेश्चन और मैं यहाँ पे दे चुकी हूँ कि बिम्स्टेक में सदस्यों की संख्या कितनी है? ऑप्शन में 4, 5, 6 और 7। तो हमारा आंसर हो जाएगा 7। आप याद रखिए कि बिम्स्टेक का चौथा शिखर सम्मेलन नेपाल में हुआ और इसमें कितने सदस्य देश हैं? तो इसमें सदस्य देश हैं 7। तो इसमें आप याद रख लीजिए भारत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड और श्रीलंका, ये सब बिम्स्टेक के क्या हैं? सदस्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग सॉरी यहाँ पे ला लिखा गया है, यहाँ पे का होगा। राष्ट्रीय महिला आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन में है आपके रेखा शर्मा, स्मृति ईरानी, गीता मित्तल और विभाकर पडालकर। तो हमारा ऑप्शन में आंसर क्या हो जाएगा? रेखा शर्मा। ओके, राष्ट्रीय महिला आयोग का वर्तमान अध्यक्ष भी है रेखा शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग कि DRDO जो defence research and development organisation है, DRDO के नए चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन में है आपका doctor Vinod Reddy, RK Sharma, doctor G Satish Reddy और S Christopher. तो हमारा आंसर हो जाएगा option number C, doctor G Satish Reddy. Next question है कि बिहार के नए राज्यपाल के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? ऑप्शन में है आपका गंगा प्रसाद, सत्यदेव नारायण, तथागत राय और लालजी टंडन। तो हमारा आंसर हो जाएगा लालजी टंडन। बिहार के नए राज्यपाल कौन है? लालजी टंडन। इनके पहले, लालजी टंडन के पहले जो बिहार के राज्यपाल थे वो थे सत्यपाल मलिक, जो कि अभी जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व गज दिवस कब मनाया जाता है? गज मीन्स होता है हाथी, तो विश्व गज दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन में है 10 अप्रैल, 9 अगस्त, 12 अगस्त और 20 अगस्त। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 12 अगस्त, विश्व गज दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 11वां विश्व हिंदी सम्मेलन किस देश में संपन्न हुआ? आपके ऑप्शन में दिया गया है भारत, मॉरिशस, नेपाल और सिंगापुर। तो हमारा आंसर हो जाएगा मॉरिशस। 11वां हिंदी सम्मेलन जो हुआ वह मॉरिशस में। और एक चीज और याद रख लीजिए कि विश्व हिंदी दिवस जो होता है वह आपका 10 जनवरी को मनाया जाता है और ऐसे जो हिंदी दिवस होता है तो वो मनाया जाता है आपका 14 सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एशियाई खेल 2018 की सबसे मूल्यवान खिलाड़ी कौन रहा? तो ये है आपका ऑप्शन में बजरंग पुनिया, रिकाको इकी, नाओमी ओस्का और जिनसन जॉनसन। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number B, Rikako Ikee. और यह जापान की है और यह तैराक से संबंधित है और एशियाई खेल में इन्होंने 6 स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व बैंक की आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2017 में फ्रांस को पीछे छोड़ते हुए भारतीय अर्थव्यवस्था विश्व की कौन सी अर्थव्यवस्था बनी, यानी कि कैमी अर्थव्यवस्था बनी? तो ऑप्शन में है आपका पहली, चौथी, पांचवी और छठी। तो हमारा आंसर हो जाएगा छठी। अर्थव्यवस्था में विश्व में जो अर्थव्यवस्था का जो स्थान आया, भारत का स्थान है छठा और पहले स्थान पे है अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग कहता है देश की एकता एवं अखंडता का प्रतीक स्टैचू ऑफ यूनिटी 182 मीटर ऊंची गुजरात में स्थित किस महापुरुष की मूर्ति स्थापित की गई है? यानी कि किस महापुरुष की मूर्ति को बनाया गया है वहां पे। ऑप्शन में महात्मा गांधी, भगत सिंह, सरदार वल्लभ भाई पटेल और खुदीराम बोस। तो हमारा आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनवरी 1997 से दिसंबर 2006 तक लगातार दो कार्यकाल रहे यूएनए के किस महासचिव की मृत्यु अगस्त 2018 में हो गया? आपके ऑप्शन में दिया गया है Ban Ki Moon, Kofi Annan, Boutros Ghali और एंटोनियो गुटेरस। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number B Kofi Annan, जो कि घाना के थे। और अभी जो यूएनओ के महासचिव हैं वर्तमान में वो है ये एंटोनियो गुटेरस। ओके, मृत्यु जो इनके पहले हुई जो थे कॉफी अन्नान थे और अभी कौन है तो एंटोनियो गुटेरस। नेक्स्ट है कि महिला विश्व कप हॉकी किस देश ने जीता? ऑप्शन में है ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड, आयरलैंड और इंग्लैंड। तो हमारा आंसर हो जाएगा नीदरलैंड। महिला विश्व कप हॉकी नीदरलैंड ने जीता, जिसमें कि उप विजेता रहा कौन? तो आयरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आगामी 19वां एशियाई खेल का आयोजन किस देश में किया जाएगा? और यह एशियाई खेल प्रत्येक 4 साल में होता है। तो आपके ऑप्शन में है चीन, जापान, इंडोनेशिया और भारत। तो ये किया जाएगा 19वां एशियाई खेल कब? तो चीन में किया जाएगा। इसके पहले जो 18वां एशियाई खेल हुआ था यह हुआ था आपका इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में संपन्न हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईसीसी रैंकिंग में प्रथम स्थान किस खिलाड़ी का है? आपके ऑप्शन में दिया गया है महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा और शिखर धवन। तो हमारा आंसर हो जाएगा option number B Virat Kohli. Next question है कि कैरम विश्व कप 2018 किस देश ने जीता पुरुष में? आपके ऑप्शन है भारत, इंडोनेशिया, मलेशिया और श्रीलंका। एक क्वेश्चन मैं नेक्स्ट क्वेश्चन भी पढ़ ही देती हूँ ताकि आपको आसानी से याद हो जाए कि कैरम विश्व कप 2018 किस देश ने जीता। ये है आपका महिला में पूछा गया है और यहाँ पूछा गया था आपसे पुरुष में। ऑप्शन दोनों के सेम है। तो जब पुरुष की बात की गई है तो 2018 का विश्व कप कैरम किसने जीता पुरुष में? तो वह जीता है श्रीलंका ने। लेकिन कैरम विश्व कप 2018 महिला में कौन जीता? तो वो जीता है भारत, जिसमें कि श्रीलंका जीता और भारत इसमें हार गया था और इसमें क्या हुआ, भारत जीत गया।
जिसमें कि इस पुरुष में श्रीलंका जीता, ओके, और भारत रहा उसमें उप विजेता, और महिला वाले में भारत जीता और उप विजेता के रूप में रहा श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत का कौन सा राज्य 2018 में बाढ़ से पीड़ित रहा? तो ये तो आपके काफी चर्चे में रहे हैं इन दिनों। आपके ऑप्शन में है तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश और गोवा। तो हमारा आंसर हो जाएगा केरल, क्योंकि केरल बहुत ज़्यादा बाढ़ से वहाँ पीड़ित रहा, बहुत वहाँ हानि भी हुई और केरल को गॉड्स ऑन कंट्री के नाम से भी जाना जाता है, आप ये भी याद रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जम्मू कश्मीर में अगस्त 2018 में किस महिला न्यायाधीश को मतलब कि नियुक्त किया गया? ऑप्शन में आपका रेखा शर्मा, गीता मित्तल, फातिमा बेगम और इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर हो जाएगा गीता मित्तल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईफा पुरस्कार 2018 का सर्वश्रेष्ठ फिल्म किसे चुना गया? आपके ऑप्शन में है न्यूटन, विलेज रॉकस्टार, तुम्हारी सुलू और इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर हो जाएगा तुम्हारी सुलू। आईफा पुरस्कार 2018 का सर्वश्रेष्ठ फिल्म तुम्हारी सुलू। और आईफा पुरस्कार 2018 का सर्वश्रेष्ठ अभिनेता जब पूछेगा कि किसे चुना गया तो हमारा आंसर हो जाएगा इरफान खान। ओके, और जब पूछेगा कि आईफा पुरस्कार 2018 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री किसे चुना गया तो हमारा आंसर हो जाएगा श्री देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरबीआई के चौथे डिप्टी गवर्नर 2018 में किसे नियुक्त किया गया? आपके ऑप्शन में दिया गया है BP Kanungo, MK Jain, R Gandhi और SS Mundra. तो हमारा आंसर हो जाएगा option number B, MK Jain. RBI के चौथे deputy governor MK Jain. Next question है कि ऑस्कर 2019 के लिए किस भारतीय फिल्म को आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में भेजा गया? आपके ऑप्शन में दिया गया है विलेज रॉकस्टार, कोको, न्यूटन और सत्यमेव जयते। तो हमारा आंसर हो जाएगा village rockstar. Next question है कि किस देश ने हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च किया है? ऑप्शन में अमेरिका, फ्रांस, चीन और जर्मनी। तो हमारा आंसर हो जाएगा जर्मनी। ये जर्मनी जो है ये ट्रेन जो लॉन्च किया है हाइड्रोजन से चलने वाली, इसमें क्या है कि इसमें जल और हाइड्रोजन की सहायता से विद्युत उत्पन्न किया जाता है। ओके, तो आज का वीडियो आप सबों को कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।